Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी, मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तानवे हो गई। कैनेडियन सूबे क्यूबेक में एक बार फिर कोरोना वायरस के फैलाव में तेज़ी, 24 घंटों के दौरान 180 नए केसेस रिपोर्ट, जबकि एक हलाकत सामने आई है। कनाडा के टॉप ब्यूरोक्रेट ने डब्ल्यू ई चैरिटी को कॉन्ट्रैक्ट देने के मुतनाज़ा फैसले पर वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के हक़ में बड़ी गवाही दे दी। कहते हैं वज़ीर आज़म को ख़ुद मामले से दूर रखना नामुमकिन था। वफाकी हुकूमत के कोरोना वायरस के खिलाफ रद्द-अमल में मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। कनाडा की सेनेट कमेटी बराए कौमी ख़जाना ने रिपोर्ट जारी कर दी। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ पचास लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ साठ तक जा पहुँची, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख उन्नीस हज़ार छः सौ नौ हो गईं। कोरोना वायरस से अमरीका में हालात मज़ीद बदतर हो गए। ट्रंप ने लोगों पर जोर दिया कि वो मास्क पहने और कहा कि वो खुद भी मास्क अपने साथ रखते हैं। अमरीकी सदर बनने के बाद पहले दिन मुसलमानों पर पाबंदियां ख़त्म करूंगा। जो बाइडन का कहना है कि सदर बनने के बाद हमारी पहली तरजीह होगी कि मुसलमानों की तजावीज़ और ख़दशात को सुना जाए, जो हमारी कम्युनिटीज़ के लिए अहम हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार आठ सौ बासठ तक जा पहुँची। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तानवे हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार आठ सौ बासठ तक जा पहुँची है। क्यूबेक के सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद सत्तावन हज़ार सात सौ छियानवे हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ अट्ठानवे तक जान पहुँची। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से सैंतीस हज़ार नौ सौ बयालीस अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ तिरपन है। टोरंटो में चलने वाली तमाम गो ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेनों में मुसाफिरों के लिए अब मास्क लगाना लाजमी करार दिया गया है। बगैर मास्क के मुसाफिरों को सफर से रोका जा सकता है। इंतजामिया का कहना है कि ट्रेनों के अमले पर भी ये कानून लागू होगा और ट्रेनों में सीटों के दरमियान प्लास्टिक शीट भी इस्तेमाल की जाएंगी, ताकि मुसाफिरों को एक दूसरे से दूर रखा जा सके। अल्बर्टा में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है, जिस पर हुकाम ने तशवीश का इजहार किया है। सूबे भर में नौ हज़ार सात सौ अट्ठाईस अफराद को कोरोना वायरस से मुतासर हुए, जबकि एक सौ बहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में तीन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद एक सौ नवासी हो गई है। गुज़िश्ता एक माह से भी ज़ायद के अरसे के बाद क्यूबेक में एक ही दिन में सबसे ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए, जिस पर हुकाम का कहना है कि वो सूरत हाल पर कड़ी नज़र रखे हुए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे क्यूबेक में एक बार फिर कोरोना वायरस के फैलाव में तेज़ी देखने में आ रही है। सूबे भर में 24 घंटों के दौरान 180 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि एक हलाकत सामने आई। गुज़िश्ता एक माह से भी ज़ायद के अरसे के बाद सूबे में एक ही दिन में सबसे ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए, जिस पर हुकाम का कहना है कि वो सूरत हाल पर कड़ी नज़र रखे हुए हैं। इससे पहले बारह जून को इतनी बड़ी तादाद में सूबे में नए केसेस देखने में आए थे। वज़ीर सेहत ने अपने ट्वीट में कहा कि मज़ीद स्क्रीनिंग से ज़्यादा केसेस सामने आ सकते हैं। हम ख़ास तौर पर मॉन्ट्रियल में सूरत हाल पर कड़ी निगरानी कर रहे हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि अगर एक कदम पीछे हटकर देखें कि कनाडा में क्या हो रहा है तो यकीनी तौर पर काबिल ज़िक्र है कि क्यूबेक वाहिद सूबा नहीं जिसमें नए केसों की तादाद में इजाफा हुआ। वाज़ेह रहे कि क्यूबेक में नए केसेस में इजाफा टेस्टों में इजाफे के बाद सामने आया, जबकि क्यूबेक कनाडा में कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए अयान शोगार्ड का कहना था कि प्रोग्राम की 900 मिलियन डॉलर्स की मालियत है और इतनी बड़ी मालियत के प्रोग्राम का फैसला वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना की मुशावरत के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के टॉप ब्यूरोक्रेट ने डब्ल्यू ई चैरिटी को कॉन्ट्रैक्ट देने के मुतनाज़ा फैसले पर वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के हक में बड़ी गवाही दे दी। हाउस ऑफ कॉमन्स के फाइनेंस कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए अयान शोगार्ड का कहना था कि इस प्रोग्राम की 900 मिलियन डॉलर्स की मालियत है और इतनी बड़ी मालियत के प्रोग्राम का फैसला वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना की मुशावरत के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना चाहते भी तो इस मुशावरत से खुद को अलग नहीं कर सकते थे। उन्होंने मज़ीद कहा कि वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात तकरीबन हर किसी को अच्छी तरह मालूम है, ताहम मुझे वज़ीर ख़जाना के अहले खाना के डब्ल्यू ई चैरिटी से ताल्लुक का इल्म नहीं था। अयान शोगार्ड जो प्राइवेसी कौंसल के क्लर्क भी हैं, इनका कहना है कि मुझे कोई ऐसा रास्ता नज़र नहीं आता जिसके ज़रिए वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़जाना अपने अहले खाना की डब्ल्यू ई चैरिटी के साथ ताल्लुकात के बावजूद इस फैसले को खुद से दूर कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए हुकूमती काविशों को मद्देनज़र रखते हुए इस मामले की अहमियत और इस मंसूबे के अवामी मफाद के नताइज को मद्देनज़र रखें तो मुझे तो ऐसा कोई रास्ता नज़र नहीं आता कि वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना को पब्लिक फ़ंड्स का ज़िम्मेदार ठहराया जाए, क्योंकि इस तरह के माली अमूर की मंजूरी और पॉलिसी की तैयारी इनकी शमूलियत ऐसी नौयत की नहीं। वाज़ेह रहे कि हाउस ऑफ कॉमन्स की कमेटी इस बात की तहकीकात कर रही है कि कैसे वफाकी काबीना ने 912 मिलियन डॉलर्स के कनाडा के स्टूडेंट सर्विस ग्रांट प्रोग्राम का कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू ई चैरिटी को देने का फैसला किया।
कनाडा की सेनेट कमेटी बराए कौमी ख़जाने की जानिब से जारी करदा एक अबूरी रिपोर्ट में कहा गया है कि वफाकी हुकूमत को Canadian शहरियों के लिए वबाई मर्ज़ से मुतालिक इमदादी प्रोग्रामों को मजबूत बनाना चाहिए। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की सेनेट कमेटी बराए कौमी ख़जाना की जानिब से कहा गया है कि वफाकी हुकूमत के कोरोना वायरस के खिलाफ रद्द-अमल में मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। कमेटी की जानिब से जारी करदा एक अबूरी रिपोर्ट में कहा गया कि वफाकी हुकूमत को Canadian शहरियों के लिए वबाई मर्ज़ से मुतालिक इमदादी प्रोग्रामों को मजबूत बनाना चाहिए और पार्लियामेंट को अखराजात की मंजूरी का इख्तियार वापस करना चाहिए। कमेटी का कहना था कि एक तौसी शुदा मनसूबे से मज़ीद कारोबार को मदद मिलेगी जो इन्हें बचाने के लिए दरकार है। ये कमेटी वफाकी अखराजात से मुतालिक रिवायती पार्लिमानी तरीक़ाकार में वापसी की भी सिफारिश करती है, क्योंकि पार्लियामेंट का हुकूमती अखराजात की मंजूरी और इसका जायज़ा लेने में बुनियादी किरदार है। कोरोना वायरस के मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीज़ों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस के मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ पचास लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ साठ तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख उन्नीस हज़ार छः सौ नौ हो गई हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा होने वाला मुल्क है, जहाँ न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख चवालीस हज़ार नौ सौ तिरपन अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चालीस लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस इक्यासी हज़ार पाँच सौ सतानवे जिंदगियां निकल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद इक्कीस लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ बत्तीस तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना से अट्ठाईस हज़ार सात सौ इकहत्तर हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद ग्यारह लाख चौरानवे हज़ार आठ सौ अट्ठासी हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात बारह हज़ार पाँच सौ अस्सी हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद सात लाख तिरासी हज़ार तीन सौ अट्ठाईस तक हो चुकी है। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात पाँच हज़ार तीन सौ अड़सठ हो चुकी हैं, जहां इस वायरस से अब तक कुल केसेस की तादाद तीन लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रिपोर्ट हुई है। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद चौदह हज़ार छः सौ चौंतीस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस की तादाद दो लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ सत्ताईस हो गई। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो हज़ार पाँच सत्तावन रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीज़ों की तादाद दो लाख पचपन हज़ार आठ सौ पच्चीस तक जा पहुँची है। अमरीका के सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल ने तस्लीम किया है कि मुल्क में कोरोना के शिकार अफराद की असल तादाद रिपोर्ट किए गए केसेस से कम से कम तेरह गुना ज़्यादा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तस्लीम किया है कि कोरोना वबा से मुल्क में हालात बेहतर होने से मज़ीद बदतर होंगे। अमरीका में इस ख़तरनाक बीमारी से हलाक अफराद की तादाद एक लाख पैंतालीस हज़ार और बीमारों की तादाद चालीस लाख तक जा पहुँची। वाइट हाउस में बगैर मास्क लगाए प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सदर ट्रंप ने लोगों पर जोर दिया कि वो मास्क पहने और कहा कि वो खुद भी मास्क अपने साथ रखते हैं। अमरीका के सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल ने तस्लीम किया कि मुल्क में कोरोना के शिकार अफराद की असल तादाद रिपोर्ट किए गए केसेस से कम से कम तेरह गुना ज़्यादा है। न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया, फ्लोरिडा, टेक्सास और न्यू जर्सी से सबसे ज़्यादा मुतासर हैं। पचास रोज़ बाद मुल्क में फिर से रोज़ाना एक हज़ार अफराद की अमवात भी होने लगी हैं, जबकि सिर्फ कैलिफोर्निया में बीमारों की तादाद चार लाख तक जा पहुंची है। अमरीकी हुक्काम ने यह भी इल्ज़ाम लगाया कि दो मुश्तबा हैकर्स ने अमरीका में तैयार की जाने वाली वैक्सीन का डाटा चीन के लिए चुराने की कोशिश की है। सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने कहा है कि अगर वो सदर बने तो रोज़मर्रा के मामलात पर अमरीकी मुसलमानों की तजावीज़ और ख़दशात को पेश नज़र रखेंगे और मुसलमानों को अपनी इंतज़ामिया में शामिल करेंगे। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने कहा है कि वो मुंतखब होकर मुसलमानों को अपनी इंतज़ामिया में शामिल करेंगे। मुसलमान सेहत और फ़ौज समेत हर शोबे में नुमाया खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने अमरीकी मुसलमानों की तंजीम एमगेज एक्शन की ऑनलाइन तकरीब मिलियन मुस्लिम वोट से खिताब करते हुए कहा। सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने कहा कि अगर वो सदर बने तो रोज़मर्रा के मामलात पर अमरीकी मुसलमानों की तजावीज़ और ख़दशात को पेश नज़र रखेंगे और मुसलमानों को अपनी इंतज़ामिया में शामिल करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ अमरीकी मुसलमान भी फैसला साजी में शराकतदार हों। मुंतखब हुआ तो पहले दिन मुसलमानों पर पाबंदियाँ ख़त्म करूँगा। सदर बनने के बाद हमारी पहली तरजीह होगी कि मुसलमानों की तजावीज़ और ख़दशात को सुना जाए जो हमारी कम्युनिटीज़ के लिए अहम है। उन्होंने कहा कि आप वो काम कर रहे हैं जो इस साल से पहले कभी नहीं किया गया। आप नवंबर में दस लाख मुसलमानों को वोट डालने के लिए रजिस्टर कर रहे हैं। ये अहम है। आपकी आवाज़ आपका वोट है और आपका वोट आपकी आवाज़ है। मुसलमान सेहत और फ़ौज समेत हर शोबे में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। अमरीकी मुसलमानों की आवाज़ें अहमियत रखती हैं। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.